हर हर महादेव कैसे हैं सब लोग आशा करते हैं कि सब लोग स्वस्थ होंगे तो आज का जो ब्लॉग रहेगा वो डॉमिनार 400 की माइलेज टेस्ट को लेके रहेगा हमने पहली भी एक बार माइलेज टेस्टिंग की वीडियो निकाली हुई है बट यहां पे आपको अभी तक इस बीन 2.5 यह बट अभी तक जीरो कंप्लेन आई हुई है ऑटो कट अपर वाइड हो इस पेट्रोल की खासियत आपने और देखी यहां पे जो डेंसिटी है ना वो भी 732 है जो की मोर दन इनफ है और पेट्रोल प्राइस हैं जम्मू में 97.50 रूपीस तो आटो कट पे हमा 700 के अबब मिलेगी ट्रिप जो है वो 00 कर लेते हैं क्योंकि माइलेज के लिए हमको ब्लॉग निकालना है और अल्रेडी हमने यहां पे भी 300 मीटर का डिस्टेंस कवर कर लिया हुआ तो ट्रिप वान ट्रिप टू कर लेते हैं ठीक है ट्रिप टू को करेंगे अभी हम लोग 00 00 चलिए जी यह हो गया 00 ट्रिप टू ठीक है और मैं किलोमेटर्स आपको बदा देता हूं 10954 100 किलोमेटर के आसपास हम लोग इस बाइक को चलाने वाले हैं डैट मींज 11,054 इतना ही होता ना मैस मेरा सोटा सा कमजोर है समझ आना अपने हिसाब से जैबावे वाली माता जै अब तो 10-15 मिन में आप देखना और कितना ज़्यादा ट्राफिक हो जाएगा हाइवे पे और सीटी की माइलेज मेना बहुत ज़्यादा डिफरेंस आता है मतलब दस तक की माइलेज गिर जाती है एंड हमारी जो एक्स्वी है ना वह मैक्स टूमैक 17 की माइलेज देती है अ और हम लोग उसको लेल अदाक लेके गए था जो सार्चू से जिस्पा वाला एरिया था ना वहां पर मतलब वो जो ऑडो मीटर पे क्लस्टर पे माइलेज शोग कर रहा था ना फोर की कर रही थी मतलब देखो एक्स्योव थी डवलो अभी आप लगाओ हिसाब थार्व यहां पे ना आपका फिफ्ट एंड जो है ना वो तो आप भूली जाओ और शिक्स तो पड़ेगा यह आपका पूरी सीटी ड्राइव में ना फ्री रहेगा एक्दम रेस्ट आपके गेर्स अप डाउन होते रहेंगे फर्स सेकिंड ठर्ड ऐसे ही रहेगा ठीक है बीच में वो आटो रिक्षाज वाले और मेटडोर वाले वो देखो वहां पे रश जम्मू में ना दो जगाएं एक हमारा जानिपूर वाला रोड दूसरा तलाब तिलो बोरी रोड यहां पे चले जाओ यहां पे यह है कि ट्रैफिक स्लो ट्रैफिक बहुत ही जयदा हद से जयदा स् यही सब पूरी करते हैं माइलेज वीडियो निकालने के लिए हम उस वाली जगह पे जाने वाले हैं यहां पे घाडियां तो चलो होंगी होंगी लोगों की आवाजा ही बहुत जयदा होगी मतलब सेकिंड गेर अगर पड़ जाए तो बड़ी बात है और लगबग 30 से 50 किलो माइलेज बीडियो के में बात कर रहा था माइलेज हमने अल्रेडी एक हाइवे पे निकाली हुई है उसमें हमको 31-32 kmpl के आसपास माइलेज दे रहा था और मल्टिपल माइलेज के ब्लॉग जाने थे बट बीच में हमको टाम नीमिल पाया कि नहीं हम लोग विजी होगे तो ब्लॉग मैंने सोचा हुआ था ना वो वाला तो आज पॉसिबल नहीं हो पाया क्योंकि मैंने सोचा था कि आज आपको एक्स्ट्रीम वाली सीटी ट्रैफिक दिखाएंगे बट समाव बीच में कुछ पार्ट पे तो आज बंद किया हुए रोड कुछ जशन चल रहा है वहा हाँ और यहां पे कपली कपल आपको दिखेंए तो आप लुप देख सकते हो कि आपका बंदा है आपकी बंदी किसी और के साथ तो नहीं गुंगरी ध। मतलब यहीं उसे रहते थे डॉमिनार लेके मैं बहुत कम आता हूं क्योंकि यह न हैवी है अब जो कोई जितना मर्जी बोले कि सीटी में, सीटी में, सीटी में बाई साब सीटी एक होती है जो बाहर वाली सीटी एरिया यह मार्किट एरिया यहां पर डॉमिनार लेके आना मतलब दज्जियां उड़ जाएंगी आपकी हो यह देखो मेरा हाथ यह देख रहे हो यह कितना लाल हो गया यहां से दिखना दबा हुआ यह करना पड़ता है बाई साथ दोसों कि लोगी बाई के क्या करना है आप लोग आगे स्कॉर्पियो ज पड़े नहीं चलो आपके ही से ही आई डोंट नो कि गोप्रो में इस एक्जॉस्ट फैन की ओवाज आ रही है कि नहीं आरी पर जब से हम लोग कच्छी चावनी में एंटर हुए ना तबसे हाड़ी दस भी सेगिंड के लिए अग्जॉस्ट फैन आफ हो आओगा अधर यह कितना जैदा फर्यद्ध है भी तो बहुत ना मेरी अंतर वह तो पहले एक थी लाइफ में जिसने मेरा आदा खून पी दिया नहीं तो भाइसाब खून मैं ऐसे ना कश्मीरी सेव की तरह लाल हुआ करता था पहले हामने हमारा रगुनाध बजार बढ़ते सीदा नो एंटर इतनी भी चीज़ें जो लोग इंस्टापे हैं वहां पर हम लोग शेर करते रहते हैं जब वो सारी चीज़ें हो जाएंगे उसके बाद एक लास्ट आना हमने जंवू है बाकी का 50-55 किलोमेटर देखते हैं कहां जाना है ट्राफिक तो मिलेगा बड़ ठक गया हूं मैं आज इतनी ट्राफिक में चलाने की आदती नहीं रही है अब तो आटो वाले वहिया बीच रोड के नेगोशेशन करते हुए एक तो इन आटो वालों को ना ऐसे करते हैं है एक दम से आज का ब्लॉग ना भाई साब बहुत ही ज्यादा लंबा हो गया मतलब सीटी के अंदर वाले एरिया पे पूरा मैंने कैमरा अपना और नी रखा कितनी सारी बख्चोधी भरी इच पड़ी है मतलब बख्चोधी बख्चोधी करी है हर जगा पे कितना कुछ काटा होगा मैंने ना जाने आप लग बहुत लिमिटेड देख रहे हैं आज का ब्लॉग बस थोड़े दिन ओर यार मार्च यां एपरल एंडिंग तक ना हंड़र के हो यहां भी एक्स्ट्रीम ही ट्रैफिक है कि प्लेंडर निकली अपर आवा शू शू करता मैं कैसे जाना पला सो गाइस वी अव कंप्लीटीड 100 किलोमीटर यह आप देख सकते हैं ट्रिप टू हमारी 101.2 हो गी है एक किलोमेटर एक्स्ट्रा आ गया है फोर मोर क्लैरिफिकेश मैं आपको ओडोमेटर दिखा देता हूँ यह देखो 11,055 किलोमेटर ठीक है आपने देखा होगा कि जिस टैम पे हम लोग सीटी में हमने राइट स्टार्ट करी थी ना हमारी तो 10,954 था तो एक किलोमेटर पस एक्स्ट्रा आया 101 किलोमेटर की माइलेज हम लोग चेक कर रह है ऑटोकट पे 4.20 24 की माइलेज दे रही है डॉमिनार 400 हमारी सीटी में मतलब आप देखो हाइवे पे जो बाइक 30-35 के बीच माइलेज दे रही है सीटी के अंदर वो 24-23 के असपास आगी है दोस्तों अगले 4-5 दिन तक आपको कोई भी ब्लॉग नहीं दिखेगा कोई भी शौर्स नहीं दिखेगी कोई भी रील नहीं दिखेगी स्टोरी में आइल ट्राय क्योंकि होली आरी और होली जो है वो मैं यूट्यूब है यह सब सोचल मेडिये से थोड़ा चार से पांच दिन के लिए दूर रहना चाता हूँ थोड़ा सा अपने आपको टाइम दे देते हैं अपने हिसाफ से सैलिब्रेट करेंगे अब आपसे मुलाकात होगी सीधा हंड़र्ट के कंप्लीट होने के बाद ख्याल रखिए स्वस्त्रहिए होली जम के सैलिब्रेट कीजिए शम्भू